मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे important question की वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan में सर्वप्रथम ब्रेल प्रेस की स्थापना कहाँ की गई? बहुत important question आप लोग याद कर लीजिएगा कि Rajasthan के अंदर सबसे पहले ब्रेल प्रेस की स्थापना किस जिले में की गई? तो गंगानगर के अंदर की गई। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, Rajasthan में सर्वप्रथम ब्रेल पुस्तकालय का प्रारंभ कहाँ किया गया? बहुत अच्छा प्रश्न है, जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा। देखिए हमने बात की थी ब्रेल यहाँ पे पुस्तकालय की बात करें जो कि सबसे पहले कहाँ पे प्रारंभ किया गया, और हमने यहाँ पे बात की थी ब्रेल प्रेस की जो कि गंगानगर के अंदर है, और अभी बात कर रहे हैं ब्रेल पुस्तकालय की जो कि जयपुर के अंदर है। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, Rajasthan में राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया? Rajasthan के अंदर राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का जो गठन है वो कब किया गया, किस सन में किया गया? तो 2010 के अंदर किया गया। डेट भी आपको पता होनी चाहिए, 23 फरवरी 2010 में। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा स्थापित ऊंट प्रजनन फार्म कहाँ पे है? Rajasthan राज्य में कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा स्थापित ऊंट प्रजनन फार्म कहाँ पे? आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताना कि 25 में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन आंसर का जरूर कॉमेंट कीजिएगा। तो यहाँ पे ऊंट प्रजनन फार्म है जो कि बीकानेर के अंदर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं, Rajasthan में केंद्रीय भेड़ प्रजनन संस्थान जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में की गई, कहाँ पे की गई? जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए कि Rajasthan में केंद्रीय भेड़ प्रजनन संस्थान जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में टोंक के अविका नगर में की गई। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र की स्थापना कहाँ की गई? Rajasthan राज्य में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र की स्थापना सेवर भरतपुर में की गई। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, Rajasthan में बकरी विकास केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? Rajasthan के अंदर बकरी विकास केंद्र जिसकी स्थापना कहाँ पे की गई? तो रामसर के अंदर की गई। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है।
क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, Rajasthan में दूध उत्पादन की दृष्टि से गायों की सबसे अच्छी नस्लें कौन सी है? ये प्रश्न एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है और वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर कमेंट में बताना। देखते कितने बच्चे सही उत्तर देते हैं। तो Rajasthan में दूध उत्पादन की दृष्टि से गाय की सबसे अच्छी नस्ल है एक राठी और दूसरी थार पार्कर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में उड़न गिलहरी किस अभ्यारण्य में मिलती है? Rajasthan के अंदर उड़न गिलहरी जो कि कौन से अभ्यारण्य में देखने को मिलती है? तो सीता माता अभ्यारण्य जो कि उदयपुर के अंदर है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में कहाँ के ऊंट प्रसिद्ध है? Rajasthan राज्य में कहाँ के ऊंट सबसे ज़्यादा फेमस है? तो नाचना के। नाचना कहाँ है? जैसलमेर में, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan राज्य में किसे राजस्थानी धार्मिक लोक गीतों का सबसे कम स्थान मिला है? किसे राजस्थानी धार्मिक लोक गीतों में सबसे कम स्थान दिया गया? देवी देवताओं को बहुत स्थान मिला है, दार्शनिक विचार, व्रत और उपयोग सभी। यहाँ पे दार्शनिक विचार जो कि हमारे हिसाब से उत्तर होना चाहिए, आप लोग भी उत्तर दीजिएगा कि दार्शनिक विचार को सबसे कम स्थान मिला है। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan के किस जिले में मुर्गी अंडे और ब्रॉयलर उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है? कौन से ज़िले के अंदर मुर्गी के अंडे और ब्रॉयलर सबसे अधिक जो है उत्पादन होता है? तो वो है अजमेर के अंदर, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, Rajasthan में सोयाबीन के उत्पादन में राज्य का सबसे अग्रणी जिला कौन सा है? सबसे ज़्यादा सोयाबीन उत्पादन में Rajasthan का कौन सा जिला? तो झालावाड़ है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, Rajasthan का बीज निगम का मुख्यालय किस जिले के अंदर है? Rajasthan का बीज निगम का मुख्यालय जो कि किस जिले में है? तो ये जयपुर के अंदर है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, Rajasthan राज्य में गायों की न्यूनतम संख्या किस जिले के अंदर है? Rajasthan के अंदर गायों की जो न्यूनतम संख्या, सबसे कम संख्या गायों की, वो कौन से जिले के अंदर? आप लोग उत्तर दीजिएगा। और ऐसे ही important question पाना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो घंटी बनी है उसको जरूर दबा लेना। आपको डेली Rajasthan GK के हर एक important question की क्लासेज मिलने वाली है, या तो वो क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है या फिर एग्जाम की दृष्टि से आगे पूछा जा सकता है। आप लोग ज़रूर हर एक वीडियो को देखिएगा। तो सबसे कम गायों की जो संख्या है वो धौलपुर के अंदर है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। धौलपुर का एरिया आप जानते हैं सबसे कम है। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, Rajasthan राज्य में कौन सा पशु सर्वाधिक संख्या में पाया जाता है? Rajasthan के अंदर कौन सा पशु सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो या तो भेड़ है या बकरी है, यानी बकरी इसका सही उत्तर रहेगा, ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, Rajasthan राज्य के किस जिले के बेल सर्वाधिक फेमस है? Rajasthan राज्य के किस जिले के बेल सबसे ज़्यादा फेमस है? हमने ऊंट की बात की थी नाचना के, अभी हम बेल की बात करें जो कि नागौर के, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, Rajasthan राज्य में गधों की सर्वाधिक संख्या किस जिले के अंदर या फिर किस जिले के गधे सबसे ज़्यादा फेमस है? तो यहाँ पे हम बाड़मेर में गधों की जो सर्वाधिक संख्या बाड़मेर के अंदर है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, Rajasthan में भैंस की एक ही नस्ल प्रसिद्ध है, कौन सी है? Rajasthan के अंदर भैंस की एक फेमस नस्ल है जो कि सबसे ज़्यादा है, वो है कौन सी? तो मुर्रा, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। गाय की हमने बात की थी राठी और थार पारकर, जबकि भैंस की मुर्रा। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, Rajasthan राज्य में कोटा बूंदी का समीपवर्ती प्रदेश उन्नीसवीं शताब्दी से पूर्व किस नाम से जाना जाता था? देखिए कोटा बूंदी का जो नज़दीक में प्रदेश है वो उन्नीसवीं शताब्दी से ठीक पहले किस नाम से जाना पड़ता था? तो हाई हाई ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, Rajasthan राज्य में इंडियन मेरिनो यानी भेड़ किस नस्ल को कहा जाता है? इंडियन मेरिनो भेड़ की कौन सी नस्ल को कहा जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में प्रश्न कई बार पूछा गया है, सीधा सा बनता है कि इंडियन मेरिनो किसे कहा जाता है, तो बी और सी इसका सही उत्तर रहेगा, चोकला और शेखावाटी को। ऑप्शन बी और सी दोनों उत्तर रहेंगे। कई बार चोकला भी मिल सकता है, शेखावाटी मिल सकता है और दोनों भी मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, Rajasthan राज्य में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ करने वाला प्रयास किस वर्ष किया गया? Rajasthan के अंदर अंग्रेजी शिक्षा आरंभ करने का प्रयास सबसे पहले कब किया गया? तो अट्ठारह सौ उन्नीस के अंदर, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, Rajasthan राज्य में बांगड़ प्रदेश के अंतर्गत कौन से कौन से जिले आते हैं? बांगड़ प्रदेश के अंतर्गत कौन से कौन से जिले आते हैं? तो एक बांसवाड़ा हो गया, दूसरा डूंगरपुर, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, Rajasthan राज्य में कामधेनु योजना किस चीज से संबंधित है? Rajasthan के अंदर कामधेनु योजना जो कि किससे जुड़ी हुई है? पशुधन से है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर बनेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, निम्न में से अजमेर राज्य अंग्रेजों के नियंत्रण में कब चला गया था? अजमेर राज्य जो कि अंग्रेजों के नियंत्रण में कब चला था? तो अट्ठारह सौ अट्ठारह के अंदर, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो अभी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये एग्जाम में प्रश्न बन सकता है कि Rajasthan राज्य का प्रसिद्ध गणेश जी का मंदिर किस राष्ट्रीय उद्यान के अंदर है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, देखते कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं।
और ये भी बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और डेली ऐसे important question की वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और पास में जो घंटी बनी है उसको जरूर दबा लेना। आपको डेली important question के वीडियो मिलते रहेंगे। Thank you, best of luck and bye bye.